हालो माई डियर फ्रेंज वेलकम टू दा चंदा क्लासेज यूटूब चैनल मैं सिल्पी वर्मा आज आपके लिए प्रेक्टिस चेट याने की कुछ देके आए हैं जो आपके डियर फ्रेक्ट्रारइब यूई इनके सब के लिए हम आपको बताने आये हैं ताकि आपके एक्जाम के लिए हेल्प फुल हो तो आएए दश्वों आपका समयना लेते हुए हम अपने कोस्टंज पर आते हैं सबसे पहला कोश्यान है हमारा की देखेंगे हम यहां पे कि आहत सिक्के किसके बने होते हैं कौन से सिक्के हैं यानि कि आहत सिक्के जो हैं आहत, आहत सिक्के को हम क्या कहते हैं, जो आहत सिक्का होता है, वो हमारा पंचमार्क सिक्का, यानि की आहत सिक्कों को पंचमार्क भी बोलते हैं, आहत सिक्के किसके बने होते हैं, मतलब सिक्के बने होते हैं, किसके सिक्के बताएंगे, एक सिक्का होगा आपका चांदी का, दूसरा है आपका तामबे का, तीसरा है आपका कांसे का और सोने का हम देखेंगे यहाँ पे जिस तरीके से जो आफसन रखे गए हैं, आफसन का मतलब जो नेट जयारफ में पूछा जाता है कूट नीतिक यानि की कूट वाले जो कास्टन जैसे पहला हम देखेंगे यहाँ पे, यानि की फास्ट और सेकेंड यानि की चांदी और तामबा ए भी आपका question यानि कि ए भी आपका answer सही नहीं होगा दूसरा answer है आपका कि एक second यानि कि तांबा, कासा और सोना ए भी आपका answer सही नहीं होगा इस question के आधार पर ये दोनों answer आपके गलत हैं तीसरे में आएंगे यानि की चांदी भी, तामबा भी, कासा भी और सोना भी फार्स सेकेंड, थार्ड और फॉर्थ ये चारो आफ़सन हैं तो क्या है फ्रेंट्स ये चारो आफ़सन ये वाला आपका यहां पे सही होगा यह option और चोथा था आपका केवल फास नहीं यहाँ पर केवल इसलिए है क्योंकि फास सेकेंड थार्ड और फोर्थ चारों option आपके सही है क्योंकि आहा सिक्का यानि की चारों का बना था लेकिन दूसरे अगर हम यहाँ पर यह देखेंगे इस question से दूसरे यानि की दोनों और भी questions इससे बनेंगे आहा सिक्का अगर दूसरा मालू यह option अगर हम हटा देते हैं यहाँ से तो केवल अगर यही option रखा जाए कि आहा सिक्का किसका बना था तो सब क्या होगा सबसे ज़्यादा जो सरवार्धिक प्रचलन में रहा होगा तो वो कौन सा होगा आपका चांदी का यानि की चांदी सिक्का केवल यही आपका आएगा जब आपका यह वाला answer नहीं होगा तो लेकिन यहाँ पर यह वाला answer आपका नहीं है तो इसलिए आपका जो answer माना जाएगा वो कौन सा होगा यह वाला कूट वाला आंसर यानि की चारों यहां पे माने जाएंगे चांदी का, तामे का, कांसे का और सोने का भी आईए फ्रेंस अब हम आते हैं यानि की सेकेंड नंबर पर दूसरा कोश्चन क्या है फ्रेंस जो दूसरा कोश्चन है वो हमारा कौन सा है मोहन जोदुलों से क्या नहीं प्राप्त हुआ मोहन जोदुलों जो एक नगर है कौन सा नगर यानि की हडपा सब्वेता का यानि दूसरा अस्थल है जो उसके बारे में बता पूछा जा रहा है कि मोहन जोदुलों से क्या नहीं प्राप्त हुआ कौन सा है एक आपका सर्मिक आवास हो गया दूसरा आपका जो है वो स्नानागार है तीसरा है पसुपत की मोहर चहथा है पुरोहित आवास अब हम इसमें ये देखेंगे कि सबसे पहले देखेंगे जो मोहन जोदलों है मोहन जोदलों में क्या क्या प्राप्त हुआ आपको पत सबसे पराप्थ हुआ है कि मोहन जोडलों में पुरोहित आवास भी था पुरोहित लोक आवास यानिकी दूर्ग छेद्र में रहते थे और दूसरा समय जahren मोहर से मिली है तीसरा ऑफ्षयन आपका स्नानागार मोहन जोडलों से इस नानागार भी प्राप्त हुआ है लेकिन जो सबसे पहला आंसर है आपका कौन सा स्रमिक आवास ये मोहन जोदलों से नहीं प्राप्त हुआ स्रमिक आवास जो है वो आपका कहां से प्राप्त हुआ है हरपपा से प्राप्त होता है पर मोहन जोदलों से यहां ये साच आपका नहीं मिला है तो कौन सा आपका साच सही हो जाएगा जो साच सही होगा वो आपका कौन सा हो जाएगा स्रमिक आवास स्रमिक आवास का मतलब यह है कि जो लोग स्रमिक जो लोग कारे करते से जैसे की क्रसी चाहें वो क्रसी का कारे होता चाहें वो आपका निर्मार छेतर यानि की निर्मार करता लेकिन जो लोग स्रमिक ही कहलाते थे याने कि उनका आवाज जो लोग जहां रहते थे वो यानी की हडपा सब्भिता से उसका साच मिलता है लेकिन मोहन जोदुरों से इसका साच ऐश्यchemical है अगले कोश्चं क्या है कि कैं अगले कोश्चं की हम बाथ करेंगे तो आपका आएगा अगले कोश्चं में नीमन पूरा-पासार काल,यानि कौन सा पासार काल है निम्न पुरा पासार काल के उपकरण किस पदत इस पर बनाएब्दात के पता होगा कि diverse पहला है ब्लेड पद्दत, दूसरा है फलक पद्दत, तीसरा है कोर पद्दत, माइक्रो लिस पद्दत, ब्लेड पद्दत में हम देखेंगे जो ब्लेड पद्दत कहां कब हुआ था, किस आधार पर बनाया जाता था, उच्च पुरा पासार काल का ये था, उच्च पुरा पासार काल में जो ब्लेड पर आधारित जो आउजार बनाये जाते थे वो उच्छ पुरा पासारकाल में बनाये जाते थे इसलिए ब्लेड पद्दत यह नहीं होगा हलक पद्दत भी नहीं होगा कोर पद्दत यानि कि यह जो आफ्षन है आपका कोर पद्दत यानि कि आफ्षन नंबर जो सही होगा वो यानि की तीसरा जो आपका माना जाएगा कोर पद्दत पे बनाये जाते थे कोर पद्दत का मतलब जो मूल पत्थर होता था जिसे कोर कोर को बनाया जाता था मूल पासार को उसको क्या बूलते थे यानि की खुरच-खुरच को बनाने को क्या खेता थे कोर कॉस्यन है हमारा का चौथा कोश्यन वो हम देखेंगे बोगई कोई का अविलेख. प्राप्ण हुआ है क्या फिर किस देश से प्राप्त हुआ है यहां पर question पूछ रहा है कि अभिलेख प्राप्त हुआ है option के आधार पर हम यहां पर मतलब तिक करेंगे एक तो इरान हो गया देशों की बात कर रहा है इरान है इराख है तुर्की है और मिस्र है यानि कि जो बोगज कोई अभिलेख है तो बोगज कोई अस्थान से ही मिला है कहां से मिला है तुर्की से कहां से मिला है तुर्की से next question की हम बात करेंगे तो यानिकी कौन सा है हरपपा सब्भйता की महरे जो थी वो बनी थी किसकी बनी होती थी सरवादी प्यर गज़ देखेंगे चट की भी बनी थी तांबे की भी बनी थी सेल खडी, काझचली, मिट्टी यानि की हरपपा सभ्विता का जो यहां पे आंसर तो कौन सा हो जाएगा पहले आंसर यानि की first or second यानि की चर्ट और तामबा ए भी आपका सही नहीं है दूसरे हम बात करेंगे यानि की इसमें तीन आंसर दे रहा है कौन कौन सा एक आपका चर्ट तामबा और सेल खड़ी यहां पे यह भी आपका अंसर सही नहीं माना जाएगा जो तीसरा आंसर आपका आएगा first, second, third और fourth यानि की first में आपका चर्ट भी सही है तामबा भी सही है, सेल खड़ी भी सही है और कांचली मिटी भी सही है अगर आपके लिए यह वाला कांसर आपका सही होगा यानि की चारों का अगर हम यहां पे यह आप्शन कूट वाला ना दिय होता या केवल यही अदिया होता तो यहां पे सरप्थम कौन सा माना जाता? सेल खड़ी खड़ी सरवाधिक प्रचलन में थी बनाया तो सारे मतलब पत्थर से गया है, चट का भी बना था, तामभे का भी बना था, आपका सेल खड़ी और काचली चारो का बना था, लेकल रूप्र 125 में हम देखेंगे, वो आपका सेल खड़ी से ही बनाया गया था, इस से दो कोशन बनते हैं, अगर ऐसा कोशन आपके यल नेक्स्ट पर्रिटर ना पूछ रहा है यानि केवल भारत में ना कि विस्व में बात करा है कहां से भारत में कहां पर भोज पत्र का प्राचीनतम साथ छिपाया गया है तो पहला आफशन क्या है हस्तनापूर है दूसरा कौन सा है आपका पंचवटी है तीसरा कौन सा है चित्रकूठ है चौथा आपका स्रंगेर वेरपूर है तो हम यहां पर बात करेंगे आपके लिए तो कौन सा आफशन सही होगा स्रंग वेरपूर से यानि की प्राचीनतम साथ छिपाया गया है किसका भोज पत्र का बोज पत्र का जो साथ ही यानि कि हतनापुर में भी नहीं मिला पंचवटी पर में भी नहीं मिला चित्र कूट में भी नहीं था स्रंगवेर पूर में मिला है अब हम आएंगे next question पे next question हमारा है कथन कारण का प्रेंस कथन कारण जो question है सबसे ज़ाधा net भी पुछे जाने वाले question कौन से है कथन कारण हो गया, पूट वाले हो गये हैं, ऐसे question आते हैं तो कथन कारण में कौन सा question हो गया कथन कि महाबीर स्वामी पुनर जन्म में विश्वास करते थे क्या कर रहे है कि महाबीर स्वामी जो थे पुनर जन्म में विश्वास करते थे लेकिन जो आर आफशन है वो क्या कर रहे है कि उन्हों ने स्वासत आत्मा के अस्तित्त को सिर्कार नहीं किया था यह आपका कथन और काली दोनों हो गए है आफशन में क्या दिया गया है आपका कि ए सही है आर गलत है तो कौन सा सही हो जाएगा दूसरा आफशन है आपका ए और आर दोनों सही है तीसरा आफशन है आपका ए गलत है परन्तु आर सही है चौता है ए और आर दोनों सही है परन्तु आर ये की सह श्रकति ब्याख्या नहीं है आपको पता है कि महावीर स्वामी जो थे पुनर जन में विश्वास करते थे पर आंत नों ने स्वासत आत्मा के अस्तित को सिरकार किया था इसमें क्या है कि नहीं किया था तो इसलिए socio असे होगा यानि याने कि A सही है और R गलत हो जाये गा तो फ्रेंजन समय कोwestion पर यह कोशन है, याने कि मिलान करने के लिए सुमेलित question भी कुछे जाते हैं, यह question जो है आपका कौन समाना जाएगा याने कि महा जन पद का ये question है, जो राजधानी में मिलान करना है आपको तो कौन सा माना जाएगा देखिए एक है यानि कि पांचाल यानि कि यह है महाजनपद और यह है राजधानिया हम इसमें देखेंगे कोशन क्या कह रहा है निमने लिखित युगमों में से कौन सा युगम सुमेलित नहीं है एक चीज पर ध्यान देगा कि जो question में हम सबसे बड़ी गलती करते हैं question को बहुत आसानी से पढ़ते हैं पर सही जो नहीं option होता है वो हम नहीं देख पाते हैं इस वजे से हमारे questions यह बहुत जल्दी गलत होते आते हुए भी गलत हो जाते हैं तो इस question पर बहुत ध्यान देना होता है जो चीज नहीं का है तो इसमें क्या पूछा गया है कि कौन सा महाजनपाद की राजधानी इसमें जो मिलान नहीं है जो सही नहीं है पांचाल की राजधानी क्या मतुरा है नहीं है क्योंकि यहीं सही है क्योंकि पांचाल की जो राजधानी है वो क ये भी सही है तो कौन सा अंसर सही हुआ आपका फरस्ट आंसर सही हुआ अब हम next वाला देखें next question नेक्स कॉस्चन है यानि कि निमने लिखित अभिलेखों में से कौन सा अभिलेख क्या पूछ रहा है यह असोक धर्म का है जानकारी देता है यानि की पूछ रहा है कौन सा सिला लेख है यानि की तेर्वा सिला लेख है या आपका सात्वा अस्थंब लेख है या आपका बार्वा सिला लेख है या आपका दूसरा सिला लेख है दोस्तों रेखेंगे हम याने कि जो प्रत्खम कलिंग का याने कलिंग जब युद्ध हुआ था उसका जो धंब वीजे याने कि धर्म एपनाया था तो वह उसकी जो वर्लन किया है वह किया है तेरवे अभिलेक में किसमें तेर intendedjak में इसका वर्ण दिया है अब हम आएंगे next question यानि कि गुप्त बंस का पहला सासक कौन था क्या पूछ रहा है गुप्त बंस का पहला सासक कौन था जिसने अपनी को महा राजा धिराज क्या है कि महा राजा धिराज कहा है क्या पूछा है यहाँ पे गुप्त बंस का पहला सासक कौन था जिसने अपनी को जो उपाधी दी थी वो कौन सी थी महा राजा धिराज की मतलग किसने दिया था महा राजा धिराज कौन सा option है इसमे चारो यानि की चंद्र गुप्त पर्थम भी है चंद्रगुप्त दिती है या घटोत कच्छ है या फिर रामगुप्त है किसने महाराजा धिराज की उपादी धारण की थी यानि कि चंद्रगुप्त प्रथम ने किसने की थी चंद्रगुप्त प्रथम ये माना जाएगा next question यानि कि मेग स्थनीज द्वारा लिखित इंडिका यानि कि इंडिका के लेखा कौन है मेग स्थनीज हैं मेग स्थनीज द्वारा लिखित इंडिका जो थी वो लुक्त हो चुकी है यानि कि वो जो उसकी उन्हुका घ्रत जो था इंडिकर लुक्त हो गई है यानि खोः चुकी थी किन्त उसके अंस जो थे जो कुछ शीजे थी जो अंस है वो किन उनान निंवम रोम के लेखुकों की करतियों में बचे हैं ये आपका क्वेशन है ये क्या कह रहे है क्मतलब ज किसकी करतियों में बचे हुए हैं जिन्होंने इसको संभाल के रखा था तो कौन सा है यानि कि टेसियस हो गया दूसरा प्लीदा एल्डर हो गए हैं तीसरे डायडोरस हो गए हैं चौथे इस्ट्रेबर हो गए हैं यह आपका जो कोश्चन है वो है आपका कूट का अब हम जिए का कौन-कौन से अब पहला देखेंगे हैं यानि कि फर्स्ट और सेकेंड कौन सा है टेसियस और जो कि या आपके लिए गलत है तीसरा यानि कि जो ऑफ्षनfred यानि कि याणि की फ्ली अ में इल्डार एक थे थर्ड itad जो है आपका डायोडोरर अत्वाइब रही हैं थाम नाम होगा कौश्पन से प्लीना दर भी है डायोडोरस भी है और स्ट्रेबों भी है यानि कि इनकी क्रतियों में या कहें कि इनकी पुस्तिकाओं में में स्नीज की इंडिका के अंस इसमें अभी बचे हुए है नेक्स्ट कोश्चन निम्न लिखित में यह कौन सा कौश्चन है आपका साउस इंडियान यानि की मतलब दच्छिण भारत का यह कौश्चन है यहां से भी कौश्चन उठाए जाते हैं देखिए क्या पूछ रहा है निम्न लिखित में से किस दच्छिण भारत के क्या पूछ रहा है किस दच्छिण भारत के राज का उलेख यानि की जो दच्छिण भारत का राज कौन कौन से थे यानि की चेर भी था पांड भी था और चोल भी याग था तो इसमें कौन से यानि किसका उल्ले यानि की मेंग स्थनीज की इंडिका में है इसमें पूछा गया है कि मेंग स्थनीज की जो इंडिका है उसमें दच्छिण भारत का कौन सा ऐसा राज है जो उसकी पुस्तक में वड़न किया गया है तो कौन सा इसमें राज माना जाएगा चेर पांड सतीपूति या फिर चोल हमने देखा यानि कि जो पांड राज है दच्छिन भारत का पांड राज का उलेख मेग स्थनीज की इंडिका में किया गया है किसका अगर हम दच्छिन भारत की बात करेंगे तो दच्छिन भारत में पांड राज यानि की तीन संगम हम next question पर आते हैं, वो question कौन सा है, 13, next question, बुद्ध ने अपने सरवाधिक उपदेश कहां पर दिये थे, यानि कि कौन सा question है, कि बुद्ध ने ये question पर ध्यान दिये, ये क्या पूछ रहा है, क्या पूछ रहा है, कि बुद्ध ने अपने सरवाधिक उपदेश कहां दिये थे, क्या दिया है सरवाधिक अब हम इस पर ध्यान ये देंगे कि बुध्ध ने अगर हम मालीज मुझे नहीं ध्यान दिएते तो कहीं कहीं पर लिखा होता है कि बुध्ध ने अपना पहला उपदेश कहां दिया था अगर पहले उपदेश की बात करेंगे तो कौन सा सही हो जाएगा सारनात क्योंकि बुद्ध ने अपना पहला उपदेश सारनात में दिया गया है लेकिन यहां पे जो पूछ रहा है वो कौन सा क्या पूछ रहा है सरवाधिक उपदेश कहां दिये थे कहां दिये थे सरवाधि उपदेश रावस्ती में सबसे ज़्याधा उपदेश रावस्ती में ही दिया था नेक्स कॉस्चन अब हम आएंगे असोक ने किस अभिलेख में ये पूछा गया है कि असोक ने किस अभिलेख में कलिंग यूद्ध का उलेख किया है कलिंग यूद्ध जब किया था तो उसके बाद धम्म विजयाने की धर्म अपना लिया था लेकिन कलिंग में जो युद्ध हुआ था उसका वनन पूछ रहा है कि कौन से अभिलेख में कलिंग युद्ध का उलेख किया गया है तो इसमें कौन सा यानि की जौघर सिलालेक भी है, धौली यानि की धौली सिलालेक भी है, रोमन देई भी है, रोमन देई बुद्ध से रिलेटर है, तो ये भी नहीं हो सकता है साहवाध गड़ी सिल्प राजाः अगर हम देखेंगे यहां पर तो कौन सा माना जाएगा सहवाध गड़ी सिल्प राजाः इसमें असोग ने क्या किया है कि अपने अविलेख में यानि कि इस सहवाजगरी सिल्प राज जाग्या अविलेक में क्या किया कलिंग यूद्ध का वर्ण भी इसमें दिया है नेक्स कोश्चन है हमारा सुमेलित का अब हम जो सुमेलित आएगा वो कौन सा होगा खरपा सब्भेता से सबसे ज़्यादा कोश्चन इसके देखे जाते हैं या तो पूट में होंगे नेट में जो पूछा जाता है या तो पूट में होंगे कथनकारण का सबसे ज़्यादा पूछा जाता है और नॉर्मो कोश्चन कुछ ही रहते हैं अब हम देखेंगे यानि की जो question यानि की इधर सिंदु हाटी नगर है यानि की सिंदु सब्वेता की जो ये नगर है वो है इधर है कि किस तट पर स्थापित है नदी यानि की नदी का तट पूछ रहा है ठीक है अब हम देखेंगे मोहन जोदुडो तो पहला कौन सा है मोहन यानि पहला एक्शन सेकेंड यानि कि मोहन जोड़ो क्या रावी नदी के सथान उतने तावि नदी तट पर इस्थित है नहीं ए भी आापका सही नहीं होगा तीश wacky यानि कि दूसरा बनावली को दिखाया गया है सिंदु से, ए भी सही नहीं है, क्योंकि मोहन जोदलोग खुद सिंदु के तड़ पर स्थापित है, ए भी आपके लिए सही नहीं है, first देखेंगे रोपार, यानि कि रोपड़ वाला भी नहीं, क्योंकि रोपार सतलच पे है, अ क्योंकि अब हम देखेंगे मोहन जोड़ू कहां स्थापित है यानि कि सिंधु नदी पर था बनावली बनावली को देखेंगे सेकेंड यानि कि थार्ड नहीं फस्ट वाला स्वरी फस्ट में आएगा क्योंकि सिंधु नदी है दूसरा आफशन बनावली जो है वह आपका हमारा मतलब की रावी नदी पर इस्थित है तो कौन सा आंसर सही हो जाएगा बी कौन सा आंसर हमारा सही होगा बी आंसर हमारा सही होगा मिलान का अब हम आएंगे नेक्स कॉस्चन पर मिलान का ये भी है तो ये भी ये कौन से रिलेटेड है बैदिक नदियों से यानि की बैदिक नदियों से यानि की ये बैदिक नदिया है और बरतमान में उसके नाम क्या है तो कौन-कौन से नाम है देखते हैं हम अब हम देखेंगे जो नाम यानि की अस्कनी है अस्कनी है परुषणी है सतुद्री है सतुद्री वाला हम देखेंगे कौन सा और अस्कनी जो होगा वो अस्कनी को क्या बोलेंगे अस्कनी को चिनाव किसे रिलेटर करेंगे अस्कनी को बर्तमान में चिनाव नदी कहा जाता है और परुषणी को क्या कहेंगे यानि कि ये परुषणी ज क्या बोलेंगे सतलज ये बरतमान नाम है ये बैदिक नदी यानि बैदिक के बारें बात करें बैदिक में इस नदी का नाम सतलज था और बरतमान में इसको सतलज बोला जाता है बिपासा बिपासा मतलब ये हो गया आपका ब्यास तो इसमें आंसर कौन सा सही होगा ब्यास या विपासा को ब्यास बोला जाता है अब हम आएंगे नेक्स कोश्चन पे दच्छिन भारत का ये कोश्चन ये भी कि पूछा गया है कि राज राजेश्वर मंदीर समर्पित है क्या पूछ रहा है कि राज राजेश्वर मंदीर समर्पित है यानि कि किसको समर्पित है ये या फिर सीव को समरपित है या फिर बिशल को या फिर सूर को तो किसको समरपित है हम देखेंगे कि राज-राज़ी 是वर मंदृ है जो मंदीर है तो वो सीव को समरपित कर वा जाएगा अपने ही नाम पर इस मंदिर का नाम उन्होंने राज राजेश्वर मन रखा था अब हम आएंगे next question ये एक मिलान है ये इसमें पूछा गया है यानि की बौध धार्म यानि की बौध संगीती के बारे में बहुत संगीती में चार संगीती हुई थी चार संगीतियों का हमको मिलान करना है यानि की ये मतलब प्रथम दिती और तिती ये तीनों यानि की जो संगीती हुई थी चारों वो कौन-कौन से अस्थान पर हुई थी अब इसमें भी कूट वाले आंसर हैं कूट वाले आंसर का आप देखेंगे यानि कि प्रथम जो संगीती हुई थी वो कहां हुई थी कहां कहेंगे कि मतलब जो प्रथम संगीती थी वो कहां मानी जाएगी प्रथम संगीती राजग्रीह में कहां मानेंगे कि राजग्रीह में हुआ था प्रथम संगीती अभी हम देखते हैं कि यह जो संगीती है अरम कौन से स्थान पर यानि किसके किसके अध्यच्छता में करवाई गई थी तो हम देखेंगे यानि कि ये हाँ कौन सा प्रथम संगीती हुई थी हमारी राजगरी में हुई थी जो दूसरी यानि की संगीती हुई थी वो कहां है वैसाली में कहां है वैसाली में और तीसरी जो संगीती हुई थी यानि की पाट कस्मीर में हुई थी तो कौन सा option आपका सही हो जाएगा कौन सा option आपका सही होगा यह तीसरा यानि की सी मतलब प्रथम संगीती राजगरी में और सेकेंड यानि की रिती संगीती बैसाली में और तीसरी संगीती आपकी पाटिल पुत्र में होगी चतो संगीती आपकी कस्मीर म अब हम आएंगे next question पर देखेंगे क्या पूछ रहा इसमें निम्न लिखित में से ये भी दच्छिन भारत का है यानि कि क्या पूछ रहा है संगम के बारे में बात कर रहा है संगम यानि कि निम्न लिखित में से कौन क्या पूछ रहा है कौन तृती ये संगम का अध्याच्छ था हमारी दचिट भारत में कितने संगम हुए थे तीन संगम यानि कि प्रताम मुदि ती तो इसमें मैं कौन सा पूछ रहा है तृती संगम् का अध्ययच्य पूछ रहा है तमौन से माने उसके अध्यच्चता करते हैं इसके कौन है नगीर है? प्रथम संगीती औरनीक प्रथम संगम की बात करसे गीमरा है तो वो अगसरी शी चीह अध्यच्चता में हुए तो दूसरा जो संगम हुआ था व тво युच्चता के अदिश्चिते लेकिन तीसरे के नकीरर है अब हम आ Alexandria Next question, यानि कि Last question हमारा है कि निम्नी लिखित में से क्या पूछरहा है, निम्नी लिखित में से कौनसा युगम, इसमें भी भी है यानि कि पूरा question पढ़ना कि इसमें नहीं पूछा गया है कौन सा यूगम यानि निमलिकित में से कौन सा यूगम एक सुमेलित नहीं किया गया है तो कौन सा होगा देखिए ब्राम्मार यह हैं बेद यानि की रिगवेद, सामबेद, यजूरवेद और अथारवेद इधर हैं ब्राम्मार गरंथ यानि की किसे रिलेटर है रिगवेद यानि की एत्रे है ये भी आपका सही है यहां पे नहीं पूछ रहा है क्या सही नहीं है इस वजे से तो सामबेद है आपका तो सामबेद जो आफशन है वो आपका सही नहीं है ये सही नहीं है क्योंकि सामबेद यानि की जैमनी है इसका 25 और 27 है तैत्री नहीं है आ आपका सही है और अथर्वेद का ब्राम्मरगंत गोपत भी आपका सही है तो दोस्तों हम देखेंगे आपके कोश्चन यह सारे जो हैं जो मैंने करवाए हैं वो आपके लिए बहुत हेल्फुल होंगे आज के लिए बस इतना ही अब नेक्स वीडियो में हम आएंगे आगे ले झाब है और अजब सक्टाइब दो एतना ही लेवाए हैं जो आपके लेशाए हैं जो दोटाएब को भी आपके यह हैं आपके लगोंगे नह कोश्चन बाहें हैं आपके लेगए हैं यह यह